अईभो मम प्रियाह स्रद्धेयाह चत्राह तत्र अहम आदुमम परिचयम दधामी अहम शूर्यमनि रथाह राष्ट्रय संस्कुरुद संस्तानस्य स्री सदाशिवा परिशरस्य पूरिस्थस्य सहित्य विभागे मुख्य अध्यापकह अस्म तत्र अचार्चय पदवी मध्य विद्यमानेन मया कभ्य प्रकासस्य पंचम उलासस्य पाठह भवतां पुरस्तात प्रस्तुयते तत्र भवंतह जाननती आचार्चय मम्मटेन भिरचिते अस्मिन काप्य प्रकास सह्संती अधुना इतह परम अन्यपी भेदाह अस्मा भीही आलोच इस्यंते बस्तु तह गुणिवुत भेंगेश्य विशय हो अतीव महानास्ति गुणिवुत भेंगेश्य विशय यादुरसी आलोच नममटेन कृता स अलोच नापी मनसी अधुर्तम आनंदम जनयती अरी कभ्यस्य इतावंतह भेदाहा पी सम्मामंती कवय हर्तावत इतादुरसान कभ्यभेदान नित्वा यानियनी कभ्यानी रचयंती तेसाम कभ्यानंग पी महत्वं चमचमायते अधुना गुणिहूत व्यंगेश्य अन्येसां भेदानाम अलोचन प्रसंगे ममटह किम प्रकाशेती ततस्माभीही अलोचैस्यते अधुना भावसांतेहे भावांगतया विद्यमानत्पेशती अपरेंग गुणिहूत व्यंगेस्थलम दर्शेती मममटह उदाहरणम जथा अविरल करवाल कमपनई भुकुटितर जन गर्जनई एर मुहूहू दद्रुसे तव वैरिनांग मदह सगतक्वापि तवे ख्यने ख्यनात अत्रापि कस्चिति चाटु कारह राजनंग बदती हे राजन तव सत्रवह करवाल कमपनादिना जम गर्बं प्रदर्शितवंतह अधुनासा गर्बह तव दर्शनमात्रेन क्वापि गतह तव दर्शनेन ते सत्रवह अतिव भीताह जातह अत्रापद्ये मदह क्वापि गतह इतियनेन मदभावस्य सांतिह भवती अतह भावसांति स्थलमिदम इति बदंत्यालंकारी कहा भावसांति ही ति कतनेन जत्रकष्य चिदि भावस्य सांतिह भवती भावस्य प्रसमो जायते तत स्थलम भवती भावसांते हे स्थलम अस्मिन पद्ये पी सत्रुनांग गर्भभः सत्रुनांग मदह इह आसिति पूरुबं खर्ग कम्पनेन तैही यह गर्भभः प्रदर्शिताह अधुना सह गर्भभः तव दर्शनमत्रेन क्वावि पलाईताह सह गर्भः अधुना नदुर्श्यते एतेन सत्रुनां यह अते वा यह मदभाव ऐत हम्स पुरबम सत्रुहीर प्रधर्षित हम्सामध भाव संत ए V2 उते प्र समध हम्स अम्स्ति दशouse भावोदयस्य भावांग त्वात अपरांग गुणिहुत बेंग्य स्थलं ममटः प्रदर्शेति तदर्थं अन्यतेकं पद्यं सह उदाहरन रुपेन अत्र प्रस्तु तत जथा साकं कुरंग कदुशा मधुपान लीलाम करत्वम स्रूत भीरपिवई रिनिते प्रवरूते अन्या भिधाई तवनाम विभो गुरुहीतं केनापित अत्र विशमा मकरो दवस्थाम अत्र भावोदयस्य भावांग त्वात अपरांग गुणिहुत अस्थलं भावतिति ममटः सभिप्रायह कस्चिदी चाटु कारह राग्य हस्तुति कसंगे कथेयती हे राजन भावतह सत्र भह यदा स्वपत्निभी सह मधुपानम कर्तुम प्रवृत्ताह जाताह तदालिंग कदाचिति केनचिति तव नाम सत्रुसं अपरं एकं नाम गुरुहीतं अर्थात भावतह नाम जत तत नामानु सारेन अन्यस्य कस्यचित नाम गुरुहीतवान अपरह कस्चित भावतह नामनासह सादुरुष्यं आभतह अपरस्य नामनह स्रवणेन ते सत्रवह भयवीतह जातह एतेन ते साम त्रासभावह समुत्पन्नह अतेवत्र भावोदयह जातह अयन भावोदयह चाटुकारकृत राजविशयक तुतेह अंगरुपेन वर्तते अतेव राजविशयकरती भावस्य अंगरुपेन विद्यमान त्वात इदंग अपी अपरांग गुनिहूत ब्यंग्यस्थलं भावती भावसंधेह भावंगत्वात जायमानम अपरांग गुनिहूत ब्यंग्यस्य स्थलं जथा असोड़ा ततकालो लसदसह भावस्य तपसह कथानां विश्रम्हे स्वतचरसिकह सैलदुहितुहू प्रमोदंबो दिस्यात कपटवटुवे सापनयने तुरासै थिल्या भ्याम जुगपद भीजुक तस्मरहरह पर्वत्याह कठोरत पसा यह सिवह असह नियांग अवस्तांग अपनोति अपिच ततकृतेन स्वविशयक आलापेन रसिकतांग आपन्नह जह सिवह भवति सह अधुना कपट वटुवे सापसारने तुरासै थिल्या भ्याम व्याकुलितह भवताम मंगलम आतनोतु पर्थात यह सिवह रसिकह आसीद अधुना स्व कपट वटु वे स अपसारने सह भिचलितह जातह भ्याकुलितह जातह। केन प्रकारेण सत्वरम कपट बटुबे सस्य अपसारणुं कृत्वा परवत्या सह मीलनं भवेते इती ये वतस्य अभिप्रायह जातह अत्र स्मरहर गत योहो तुरा सैथिल्य भ्याम जुगपत अभिजुकत्तह स्मरहर जातह इती कथनेन स्मरहर गताहा अत्र स्मरहर गत योहो तुरा सैथिल्य पद गत योहो आबेगध धर्ज्यक्ष्य विविचरी भाव योहो संध्यी अस्ति एकस्मिन तुरा सिथिलताच बर्तते अन्यत्र आबेग, धर्ज्य, रूप, विवेचारी भाव, तत्थ व्यंग्य रूपेण अत्र बर्तते असो भावसंधिही यताह द्वयोह भावयोह अत्र मेलनम स्थलम बर्तते अताह अत्र भावसंधि स्थलम कविनेश्टस्य सिवविशयकरति भावस्य अंग रूपेण इदम संधि स्थलम बर्तते अत्र अवेग धर्ज्य योह संधिही अत्र भावांगत्वात भावसंधेहे अपरांग गुणिहुत अभ्यंगे रूपेण इदम स्थलम परिचितम जायते तत्र भावसवलतायाहा भावंगत्वात जायमानंग परांग गुणिहुत अभ्यंग्य काप्व्यस्थलम प्रदर सैतुम् ममटह अन्यत एकं पद्यम उदाहरती तत पद्यम जथा पस्येत कस्चीत चल चपलरे कात्वराहं कुमारी भस्ता लंबंग वितरहहा वित्क्रमक्वासि जासी इत्थं पृत्थी परिब्रुढभवत वित्विसो रन्य बृत्तेहे कन्या काचित फलकिशलया न्याददाना विधत्ते अत्र चाटुकारह राजानं बदती जत हे राजन भवद रिपुहु अरन्य वसती तस्याह कन्या फलानी आहर्तुम अरन्यम गता तदानिम कस्मिस्चीति कामुके सा अनुरागिनी जाता एवं तम कामुकं सा बदती हे चपल इतह त्वम चला कस्चिति त्वया सह आलापरतां मांग दृष्ट्वा अन्यता चिन्तयत यदा सह युबकह चलितु मुद्यतह तदा पुनह सा कतयती हे गमने त्वराकथम अहम कुमारियस्मि मै करावलम्मनम वितरा मांग विहाय इतहत्वं न चला अत्र पस्चित इत्यत्र संका भावह चला चपलरे इत्यत्र अशुया कात्वरा इत्यत्र धृतिही अहम कुमारियस्मि इत्यत्र स्मृतिही हस्तालंबं वितरा इत्यत्र स््रमह हहह इत्यत्र दैन्यं च इत्यादि विविचरि भावह तिलतंडुल न्यायेन समह प्राधन्येन अत्रा स्वध्यमानह सम्ति अतह भावसवलितायाह इदंगेव भावसवलता इती कथने न अस्माभी ही इदम ज्यायते जत्र भावाहा परस्पर उपमर्दित सुभावाहा संतह अपी अख्यमाहा इती उगते परस्पर उपमर्दने विरतह भवंती भावसवलता जायते। भावानम एकत्र अवस्थानम भावसवलता अस्मिनि पद्ये पस्यत कस्चित चल चपलरे कातोराहं कुमारी हस्ता लंबं वितरहहा व्युत्क्रम कुत्र जासी इत्थन पृत्थी परिवुडभवत वित्विशारन्य पृत्ये कञ्या काचित फलकिशलया न्याददाना जत्ते इति अस्मिनि पद्ये अनेके भावाहा सम्मिलिताहा संती अतेव अनेके सांग भावानम एकत्र स्थिती जोगेन अत्र भावसवलता जायते एवंग रुपेन इतरांग गुणिहुत व्यंगयस्य अनेकानिस्थलानी ममटेन अत्र प्रदर्सितानी तत्र उदाहरणम अध्यमेन स्पष्ट रुपेन एतद ज्यायते जट अपरांग गुणिवत अभ्यंग्यम इति उखते न एकम स्थलम कुत्रची दिवर्तते अपीच एबंग रुपेन तत्र अनेकानी स्थलानी अपी द्रष्टुम सक्यम थे तत्र स्थाली पुलाक न्यायन ममटह केंचिती केंचिती आनिय यताह कुतह पी केंचिती केंचिती पद्यम समिचिन रुपेन आनिय पत्र अश्माकम पुरस्तात परदर सयती जट गुणिवत अभ्यंग्यस्य इतरांग गुणिवत अभ्यंग्यस्य इतरांग भेद रुपेन यत स्था नमस्ती बाइतरांग गुणिहुत अभ्यंग्य रुपेण या भेदह अस्ती तस्य भेदस्य पी अनेन अस्माभीही आनोचना कृता यते तावत रसवद अलंकारहा इती ममटस्य अभिप्रायह नास्ती परंतु अन्येकेचन अलंकारिकहा कथयंती यते तावत रसवद अलंकारहा तेसम मतमानिय ममटह तेसम उक्ति मत्र उद्रुत्य कथयती एते च रसवद अलंकाराहा एते रसवदादी अलंकाराह रसवदादी नमना प्राचिन अलंकारीके ही भावधंडी प्रभुर्तिवी ही सिकृताह संती रसवत प्रेयह उर्जस्वी चयती त्रयह अलंकारतया सिकृताह परंथु भावसंतिही भावसंधिही भावदयह भावसवलता चोयती अलंकारतया न सिक्रियंते आनदवर्धना चार्जियह अभिनवगुक्तस्च अस्मिन प्रसंगी नीरवोवतह अतह जदी कस्चिदी बुरुयात एसम कादसा तरी सिष्च्य सिख्यनार्थं नमटह कतयती प्राचिनालंकारी काणं मतेना चार्जियह अभिनवगुक्तस्च अस्मिन प्रसंगी नमटह कतयती एते सम्सर्वेशं अलंकारत्तम उचितम ममटमतेन एते अलंकाराह नभवंति परंतु एते सर्वे गुणिहुत बेंग्यस्त लत्वेन स्युक्रिताहा गुणिवुत वेंग्यालो चना प्रसंगे एते संग स्थानम कलप यतह ममटस्य अयंग भिप्रायस पस्टह भवति जत रसवदादी अलंकाराहा नालंकार पदवच्याहा अपितु गुणिवुत वेंगस्य बेदांत रत्वेन गणिताहा भवेहु उपमादिवत एते न कभ्यात्मन ह उपकारी नह भवंति अत्र ममटस्य अयंग भिप्रायाह एते रसवदादी अलंकाराहा प्राचिनेही भामाहा दिवी अलंकारी केईशिकृताह सम्ति ममटमतेन एते रसवद अलंकाराह अलंकार पदवाच्यत्वेन गणनियाह भवेई हुँ जताह अलंकारानां अयं सुभावह अयं धर्मह ते रसस्य उपकारकाह भवेई हुईती परन्तु गुणिहुत व्यंगे आलोचना प्रसंगे एते जे विशयाह अधुनासमा भी आलोची ताह एते तु गुणिहुत व्यंगे अंतर गताह भवंती न रसवद अलंकार विभागे इदी ममट सभिप्रायह स्पष्ट अब भवती अताह परम सब्दसक्ति मुलानुरणन रूपस्य उपमालंकारस्य वाच्यांगतायम अपरांग व्यंग्यम गुणिभुत व्यंगे अश्य भेदांतरम दर्सईतु ममटाह लिखती जनस्थाने भ्राम्तम कनकम्रगत्रुष्णांधित अधिया वचो वईदेहीती प्रतिपदम उदस्त्रु प्रणपितम कृतालंका भरतु हुँ बदन परिपाटी शुगटना मयाप्तम रामत्वं कुशल वसुता नत्त अधिगता अत्रपद्य जनस्थानम कनकम्रगत्रुष्णा वईदेहीती कृतालंका भरतु हुँ च इत्यादि पदानम सब्दसक्ति महिमना अर्थ द्वें भवती प्राकरणिकार्थबोधानंतरम प्राकरणिकार्थबोधाह जदा जायते तदा कुच्छित सेवकान सेवमानस्च्य सेवकस्य रामेन सह उपमय भावह कलिपितह जात हु एतेन अत्र उपमा आगच्छती कविगत दैन्यक्ष बेविचरि भावस्य अंगतया यं उपमा वर्तते अतह अपरांग गुणिवत भेंगयस्य इदम स्थलं इदी ममटस्य भिप्राय हु ब्रुतोपी ममटह एतत्त प्रतिपादैत्म लिखती अत्र सब्द सक्ति मुल अनुरणन रूपह रामेन सह उपमान उपमेव भावह बाच्च्यताम नितह अर्थशक्ति मुलस्य, संगलख्य क्रमवेंग्यस्य, बस्तुर उपस्य, बाक्चेंग तायं, अपरांग गुणिहुत ब्यंग्यस्थलं जथा, आगत्य संप्रति इत्यादी पद्यं अत्र पद्ये कमलिनी खंडिता नायका रूपेण चित्रतास्ति, कमलिनी वृतंते नायकस्य वृतंतह पियारोपित भवति, पद्ये विद्यमानानां पादपतनं सहस्र रस्मिही विशंष्टुलांगीति पदानं चमतकारी और थामतरमपी बर्तते, सब्दसक्ति बलेन और प्द्ये बुद्य पिद्यमानष्य रवि कमलिनी वृतंतश्य अंगा रूपेण आरोपित श्या नायका नायका वृतंतश्य अंगा रूपत तया इदं स्थलं चकास्ति, कतह अपरांग गुनिहुत ब्यंग्या स्थलंग्यां आटि ममटेण प्रतिपाधित भवंतह जान गुणिहुत वेंगयस्य भेदेशु बाच्य सिध्यंगम्मिती अपरहकस्य भेदुपी वर्तते। गुणिहुत वेंगयस्य अपरहकस्य भेदुपी वर्तते। इतह पूर्वम्मस्माभी आलोचितं जत्र बेंगयं स्वतंत्र उपेणति श्ठति बेंगयर्थस्य प्राधन्यं भर्तते। तत्रेव धनिहिभवती वेंगयर्थस्य बाच्यार्थ पेखया प्राधन्यसति धनिहिती सर्वेशं अलंकारिकाणं अभिप्रायह। परन्तु जत्र मुख्यतया विद्यमानह बेंगयर्थस्या सिधिकारित्वं आपनोति अर्थात बाच्यार्थस्या प्राधन्यसति अर्थात् आच्यार्थस्या जाथार्थ्यां प्रति पाधयति तदानि सायव वेंगयर्थः स्वप्राधन्यम हारयति अतह तत्र बाच्या सिध्यांग गुणिहुत्या व्यंगया स्थलरुपेण तत स्थलम आपतति अधुना ताद्रुसस्या एकस्या स्थलस्या आलोचनं नतया भवन्त शुरुनमंतु एतदर्थम एकम समीची नंग पद्यम ममटःपी उदाहरती तत्र बर्षा काले विरहिनिनंग अवस्ता कथं भवती तत्र जे विरहिजनाहसंती अथवा जाह विरहिन्यहसंती तेसं तासंगभा अवस्ता कथं भवती सा अवस्ता अस्तनि पद आचरजेन अत्र स्थापिता अत्र जह कविही अस्य पद्यस्य रचैतास्ति सह कविही विरहिनिनाम विरहिननग्वा अवस्तांग अत्र बर्नयति सावधानते अत्र अस्माभीही सुरोतव्यं मन्तव्यं किमस्ति अस्तिनि पद्य ब्रमी मरती मलस हुधयतां प्रलयं मूर्चां तमह सरीरसादं मरणंच जलद भुजगजं प्रसय कुरुते बिवोगिनी नाम जलद भुजगजं विशं बियोगिनिनां प्रसाइह कुरुते यदा वर्षा कालह आगच्छती आकासे मेघमाला उन्मत्ता भवती आकासात अविरलगती द्वारा अविरलगती जुक्ताहा मेघधाराहा भुवं स्प्रुसंती तदानी प्रति विप्रुष्टे विद्यमानाहा विरहिन्यहा कांग वस्तांग उन्मत्ती तदत्र कविना प्रदर्शितप भ्रमिम अरतिम अलसहुदयतां प्रलयं मूर्चां तमह सरिरसादं मरणंच जलद भुजगजं विशं कुरुते प्रसाइह व्योगिनिनां जलदाह एव भुजगाह जलद भुजगाह अतर आरोपडम जातब आकासे जलदाह खलुभासंते कृष्ट्न बरनाह जलदाह कृष्ट्न सर्प तुल्याह भवंती जलदात जथा बीशं अर्थात जलम निर्ग्रचती तथा भुजगाह अपी बीशं गलितं भवती जथा कस्चिती सर्पह कस्याचिती दंशनम करोती सर्प दंशनेन, सर्पस्य बीशं, तस्य जनस्य, घृदी प्रविश्य, जनस्य एतादुरुशिंग अवस्थां जनयति, तथा आकासे भासमानाहा, मेघाहेव, सर्पस्रुपाहा, तेसाम, सर्पस्रुपाणं, मेघानां, बीशं, जलं, जदा बिरहीनिनाम, हुदयं स्पु सती तदानि विरहीनिनांग अपी एता दृशिकाचिते अनिरिभचनिया अवस्था जायते, जथा सर्पदंशनेन भ्रमिही जायते, अलसहृदयत्यम जायते, अरतीही भवती, तमह जायते, मुर्चा जायते, सरिरे विशादोपी जायते, अम्तत दोगत्वा, जनस्य मरणंग अवती, तथा क्रमेन भुजग जलद, जलद रूपी नां, सर्पाणां, विशा संस्पर्शेन आगत्य विरहीनिनांग अपी एता दृशिकाचिता जायते, अत्र तावत कालं जलदे सर्पत्वारुपणं नसिद्यती, जावत कालं विशे अर्था जले वि जले विशे अरोपणं नभवती, अतह विएंग्यम आगत्य अत्र वाच्य अर्थास्य सिद्धिकारी भवती, जावत कालं वाच्यस्य सिद्धिंग विएंग्यं नकरोती, तावत कालं अस्मिनिपद्य अर्थाप वोधो नजायते, अतह अत्र विएंग्य अर्थास्य इते न इदंगे व गुणिउत बेंगयास्य तृतिय व्धैद स्थानमिती ममटस्य अभिप्राय ह स्पष्टरुप्रावथ पुनह वाच्य सिध्यंगस्य अन्यत पेकम स्थलं दर्शाइतुम् ममट उदाहरति गोपिंग हरिही पात वह अस्मिन पद्य काच दि गोपी कृष्णंग भदती हे अच्युता अस्मिन निर्जने स्थाने केवलं भवता दर्शनेन ममत्रुप्ती ही कथम पिन जायते तो या सह एकाकिनी मांग विलोक्य खल जनाह अन्यता चिंत यही हु अतह अहम इतह गच्छामी स्रुम्गार क्रिडार्थम आमंत्रणं कूर्वतीम गोपिंग ततह परम आलिंगन हरिही अस्मान पातु अत्र आमंत्रण भंगी सुचित बुथा वस्ता न खेदाल सा इती गोपिकायाहा जा अवस्ता भर्णिता अस्ती सा अवस्ता खलू बात्य हु अयं बात्य हु तावत नसिद्यती यावत अच्छित इति पदे गोपिकायाहा सलुन्ठ वचनम बिंगे रुपेण न प्रतीय यह चिवताह नभवती सह अचिवताह परंतु मया सह रमणम कर्तुम भवान अनिच्छन चिवताह भवती अत्रवस्थानं भृता इत्यादी ब्यंग्यम बाच्यार्थस्य सिद्धी करित्वात बाच्य सिद्ध्यंगम उनिहुत ब्यंग्यम ब्रुतोव आचार्जिह लिखती अत्र अच्चितादी पद व्यंग्यम आमंत्रण इत्यादी बाच्चियश्य भगवान अच्चिताः इति उच्यते गोपिकया सह रमनं नकृत्वा सह रमन कार्जयात चिवताः भवती एतेन कृष्णंप्रती गोपिकायाह अभिमान पूर्णं सोलुंठ वचनं साभिप्राय वचनं व्यंग्यम भवती व्यंग्यम इदं आमंत्रण भंगी सूचित व्रुथा इत्यादी बाच्यार्थस्य पुष्टिम करोती अतह बाच्य सिध्यंग रूपेन एतद अपीवक् व्यंग्यस्य इदं स्थानं जायते अत्रप पुर्भोक्त पद्यात भ्रमी मरती मलस हुरुदयम इत्यादित अह अस्य गच्छा म्यच्चुत इती पद्यस्य भेदकम अस्तिनास्तिवा इती प्रतिपाद इत्यमुच्यते तत्र प्रथम पद्ये एकह कविही वक्ता आसित तत्र प्रथम पध्य कवी ही कथयते भ्रमी मरती मलसर हुदयता मित्यादी रूपेण जत पध्यम कवी नरचितम तत्र कवी ही एकमात्रं बक्ता भवती परंतु दितिय पध्य प्रथम आर्धे दितियार्धे चा तत्र बक्तर रूपेण भेद द्ध्वयमस्ती तत्र प्रतम अर्धे गोपि का भनती दित्य अर्धे कविही भनती अतेव दितिय पध्ये दोव बक्तारु प्रतम पध्येतु एक हक्विही बक्ता अनेन क्रमेन उभयो हो पद्य यो मध्य भेदह अस्ती अन्यत सर्वं समानम अर्थात प्रतम पद्य जथा अपरांग गुणि हुत ब्यंग्यत्वं दितिय पद्य पी तथा अपरांग गुणि हुत ब्यंग्यत्वं केवलं प्रतम पद्य एक बक्त्रु गत त्वेन दितिय प पद्धे बक्त्रु द्वयगत त्वेन इती केवलं भेदाहा अन्यत सर्वं समानम गुणिहुत ब्यंगयस्य जे अस्टु भेदाहास माभी ही अधुनालोच्यम ते क्रमसाहा तेशु भेदेशु अस्फु ठाख्याहा गुणिहुत ब्यंगय भेदाहा अन्यतमहास्ति अस्फोटाख्याह इती उक्ते यत्र ब्यंगयस्पष्ट रुपेण न प्रतियते तत्र अस्पुष्टाख्याह गुणिहुत ब्यंगय भेदाहा भवती बेंग्यार्थस्य स्पस्टतया प्रतिति अभावात अस्पस्ट प्रतिति जोगेन अयन भेदह आगच्चती जत्र स्रोकस्य बेंग्यार्थ भोधने स्रोता कष्ट मनुहवती स्पस्टरुपेन बेंग्यार्थस्य भोधह तत्र नजायते एता दुशह गुणिवत बेंग्य भेदह तत्र जायते इती ममट सभिप्रायह एत दर्थम सहलिखती एकंपद्यम अदृष्टे दर्षनत कंठा दृष्टे विच्छेद भीरुता नादृष्टेन नदृष्टेन भवता लभ्यते शुखम अत्र नायकमुदिस्य नायकायाह कतनाती दम ज्यायते जत भवान ममनेत्रपथात जथा अदर्षनियह नभवेत अथवा भवता व्योग दुखम जथा मांग नभाधेत तथा भवता कर्थव्यम एतत भ्यंग्यम सहुर्दयानंग पी प्रतिति पथम स्पष्टतया नागच्छती ती कृत्वा पत्र भ्यंगेश्य स्पष्ट प्रतिती ही नभवती नता गुणिमुद्य भ्यंगेश्य अस्फूटाक्याह अयं भेदाह इती ममटस्य अभिप्रायह अस्फूट अख्या गुणिवुत बेंग्यभेदह इते कथनेन व्यंग्यार्था जत्र सहुर्देयनंगपी स्पष्ट रुपेन बोधविशयह नववती तत्र अस्फूट अख्या गुणिवुत बेंग्यभेदह जायते तत्र बहुदिनान अंतरम विदे सात आगच्चन्तम कमपिनायकम नैका बदती अद्रुष्टे दर्षनत कंठा द्रुष्टे विच्छेद भीरुता नाद्रुष्टेन नद्रुष्टेन भवता लभ्यते सुखम अर्थात भवतह दर्शनेन अधुना सुखम जायते पुना कदाचिती भावी निकाले भवतह बिरह आगचेत इती स्मुर्त्वापी मनसी दुखम जायते अधुना भवतह दर्शनेन किंचिती कालम जावत शुखम जायते दुखम नतिष्ठती परंतु भावि निकाले भवतह बिरहह भवेते इती धिया मनस्य पी दुखम जायते अतह हे प्रिय भवा नेवं करतु जथा भवतह बिरहह ममकृते नस्यात अतेवा भवतह दर्शनेन पी ममसुखम नास्ती भवतह अदर्शनेन पी सुखम नास्ती अत् दर्शनेन कहतं दुखरम जायते सुखरम आगाच्छत तृ दर्थम नाईक जड़ती जद्यपी भबत्ह दर्शनेन अदुना ममगनासी महत सुखरम जायते तथापी इदम सुखरम ख्यनस्टाई भबती परबरती निकाले भबत्ह विच्चता भविषयती ती मत्वा इदम अतेव भवतह दर्शनेन अपिमया सुखंग लभ्यते भवतह अदर्शनेन अपिमया दुखंग लभ्यते वयत्र दुखस्येव सम्राज्यम तर यत्र अस्पुटाख्यत्वम कथम जातं इती चेत अत्र ममतह कथयती नाइकायाह अत्र अयंग अभिप्रायह जत भवान ममनेत्र पथात जत अधर्शनियह नभवेत अथवा भवतह विरह दुखं जता मांग नभाधेत एवं भूतम कार्यं भवान करोतु इती जह बेंग अतेव स्पष्टरुपेण भेंग्यार्थस्य अप्रतित जोगेन स्पष्टरुपेण भेंग्यार्थस्य प्रतित अभावात अत्र अस्पुटाख्याह गुणिभुत भेंग्याह अत्र स्पष्टरुपेण भेंग्यार्थस्य प्रतित अभावात अस्फुटाख्याह ग गुणिवुत ब्यंग्यं भवतीती ममटह प्रदर्शैतुम अन्यत पेकम उदाहरणं पत्रप्रस्तुति। जदी वाक्च्य ब्यंग्य हम अध्ये समानं प्राधन्यमस्ति तरी तत्रापी गुणिवुत ब्यंग्यं भवतीती ममटच्य भिप्रायह। एतदर्थम कुमार संभवस्य एकंग पद्यम सहुदाहरत। हरस्तु किंचिदी परिलुप्त धर्ज्यह चंद्रोधया रंभई बांबु रासिही उमा मुखे बिंब फला धरोष्टे व्यपारया मास बिलोचनानी। अस्मिनिपद्य हरह सिवह पर्बत्यह मुखे स्वन नयन विस्तारणं कृतवान केवनम अधवा तस्यह मुखं चुम्बितुम अइच्छत इती उभई हो मध्ये प्राधन्यम समान वस्ति। व्यपारया मास बिलोचनानी ती कथनेन तत्र लोचनस्य व्यपारणं लोचनस्य पातनं लोचनानं तत्र निपातनं तत्र सिवस्य नेत्रत्रय त्वात व्यपारया मास बिलोचनानी ती उप्तमस्ति अतेव लोचनानं व्यपारणेन केवनम साह पर्वत्यह मुखं अपस् अपीच परवत्य हा मुखंग अपी चुम्बित्म अइच्छत इती ब्यंगे अर्थस्य अपी प्राधन्यम अत्र जायते अतो बाच्य ब्यंगे यहो समान प्राधन्यम अत्र विद्यमान त्वात समान प्राधन्यम अत्र वर्तते इती कृत्वा उभयो मत्य तुल्य प्राध अतवा ब्यंग्यार थे कुत्र शिवस्य इच्छा अस्ति अतवा शिवस्य इच्छा कुत्र वर्तते इति ज्यांतुम सावाजी कहापी संदिक्धा भवन्ती अतवात्र संदिक्ध प्राधन्यों वर्तते इति कृत्वा इदम स्थलम संदिक्ध प्राधन्यस्य इति तुल्य प्राधन्यापी गुणिवुत स्थालं भवति जता बरावनाति क्रमत्याग भवता मेवा भूतये जामद वविनस्ततां मित्रम अन्यता दूर्मनायते ऑत्त्रपरसुरामः जता खित्रियान विनस्तान कृतवान तफा रावनोपी अचिरादेवा भवतां विनष्टम करिश्यती व्यंग्यम् दुर्मनायती व्यंग्यम् दुरृंती व्यंग्यम् और भवता। गुणिहुत ब्यंग्यस्य स्थलंग अपी दर्शाइतुन ममटह कथयती काकवा खिप्त गुणिहुत ब्यंग्यस्थलंग काकुर नाम धोनेर विकारह भिन्नकंठ धोनेर धीरेई काकुरीत्य विरियते जत्र काकु बलेन अर्थंत रस्य प्रतित्रि भवती तस्य अर्थंत प्राधन्यम् तदानिंग् नभवति अते वतत्र गुणिमुत व्यंग्यम् भवति एतदर्थम् बेणि संगरस्य एकंपद्यम् उदाहृत्यम् अटःति मत्नामि कौरवसतं समरेन कोपात दुस्चा सनस्यरुधिरं नपिवान रस्तह संचूर्नयामि गदया नसुजो धनोर संधिम करो उत्ववतं न नपति पनेन अत्र गदया दृज्योधननस्य उरुजओबलस्य चुर्णनम न क्रो मिवा दुसा सनस्यरुधिरं न पिवा मिवाः इत कथनेन पिवामि एवा संचूर्नयामि एवा इत अर्थस्य ज्यानात अत्र काकुहु आगच्छति काकु इतस्य अर्थस्य प्रतिपादनेन अत्र अर्थस्य प्राधन्यम लभवति वेंग्य अर्थस्य गुणिभुतत्तम जातं काकुद्वरा अर्थांत्र प्रतिति जोगेन इदम स्थलंभवति काक्वाखिप्तम गुणिभुत्त वेंग्य स्थलं मिति अताहपरम काक्वाखिप त भेदान अंतरम असुन्दरम इती गुणिवुत वेंग्यस्य यह भेदअः परिकल्पितः अंतिमह भेदअः तस्य विशयपी ममटःह एकं सुन्दरं पद्यम उदाहरति बानीर कुंजोडिन शकुनि कुडाहलं शुनमंत्यह गुरुहकर्म व्याकुरुतायाह बद्ध सिध मती अंगानी इती यत्र सिध मती अंगानी इती बाच्यार्थस्य चारु तोंभर्थते। ब्याप्रुता बधु चिंते यती अरे अधुनामाम दत्त संकेत हप्रियह लताकुन जंप्रति प्रविष्टह अहुंतु गुरह कर्मनी ब्याप्रुतास मी अते वा तत्र गंतु नपारया मी भावी सुरुंगार अस्य स्मरणं कृत्वा तस्य सरीरं रुमांचितं भवती तस्य सरीरं सिधती कंपनम जायते अतह अत्र इदंगेव बाच्यां भवती बाच्यार्थस्य प्राधन्यम अत्रन उहियते अस्मिनी बाच्यार्थे चारुत्यम जायते परन्तु दत्त संकेत हप्र कस्चित नताकुन जंप्रविष्टह इती व्यंगे तथा विधम चारु इति खुरुत्वात्र आलंकारिकाः असुंदरात्र अख्यस्या गुनिहूत्य भेंगेष्या स्थलाम हेतत इति कभर यंथि लत्र इदमताप परजयर्जिक जदी बैंग्यारथस्यल चारुक्त्र मस्याथ तरितस्यय प्रधन्यंग अवस्यम भवेत बेंग्यार्थास्य प्राधन्य धोनिही भवेत परंतु अत्र बाचेर्थास्य चारुत्य जोगेन बेंग्यार्था पिक्षया बाचेर्थास्य पी प्राधन्यम जातम जेन अत्र असुंदराख्यम गुनिहुत बेंग्यम जातम इती आलंकारी कहा वदंती ममट्टास्य पी अभिप्रायह इदंगेव भेदस्तलं गुणिभुत भेंग्यस्य अंतिम भेदस्तलं भवती असुंदराख्य रूपेन अस्य भेदस्य गणनम क्रियते एतावत परज्यन्तम अस्माभिही गुणिभुत भेंग्यविशय महत्यालोचना प्रकल्पिता तत्र गुणिभुत भेंग्यस्य एतेजे अस्टु भेदाह ममटेन प्रदर्शिताह एतेशं अस्ट भेदानं बहुनी उदाहरनानी अपि प्रदर्शितानी संति तत्र ग्रम्थे मूल पाठे विस्तरतया एसं अलोचना पिकृतास्ति तत्र दिग्दर्शनार्थम अस्माभेही अत्र किंचित अलोचितम भवन्त छत्राह एतनमारगेन गत्वा अवस्यम ममटकृतस्य अलोचनस्य गभीरतम प्रदेशंप्रति गंतुम समर्थाह भवेयुहू इतह परम् अस्माभेही गुणिवुत्वेंग्य विशय अन्यकाप्य अलोचना नक्रियते इदानिंग जावत गुणिवुत्वेंग्य विशय अस्माभेही जा अलोचना कृता अंग मन्य गुणिवुत्वेंग्य विशय भवताम काचिग अवधारना अत्र जातायती समन पुनाह पुनाह अस्य विशयस्य अलोचनेन, पुनाह पुनाह अस्य विशयस्य पठनेन, तत्रबंध विशाह अलोचनेन, गुनिहुत भेंगय विशयह भवताम सुलभास्यात, अताह अस्मिन विशय, अधिकम किंचिद्यम नालोचयामी, एतावत्यव अस्तु गुनिहुत सुभां भावतु धन्यवाद हाई